जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, महाशिवरात्रि सबसे बड़ा दिन माना जाता है और इस दिन जो शिव भक्त होते हैं भगवान शंकर का अभिषेक करते हैं, रुद्र अभिषेक करते हैं। दोस्तों, शिवरात्रि के दिन किया जाने वाला एक दिव्य उपाय मैं आपको बताने वाली हूँ, जिसको अगर आप सच्चे मन से अगर पति पत्नी करें तो बहुत ही श्रेष्ठ है, नहीं तो दोनों में से कोई भी कर सकता है। बस सच्चे मन से करिए, संकल्प करिए कि मैं इस विधि से भगवान शंकर का पूजन करूंगी। अगर आप व्रत करें तब भी कर सकते हैं, अगर व्रत नहीं भी करते तब भी आप इस दिव्य उपाय को करें तो यकीन मानिए आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, शिवरात्रि के दिन किया जाने वाला एक सरल सा उपाय बता रही हूँ, जिसको करने से आपकी वंश वृद्धि अवश्य ही होगी। दोस्तों, संतान की प्राप्ति और जिन भी बहनों को देखिए सिर्फ कन्या संतान हो रही है तो वो इस उपाय को अवश्य करें। पुत्र प्राप्ति के लिए आप इस उपाय को अवश्य करें। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने BS Sharma family channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, शिवरात्रि की पूजा का जो महत्व है, देखिए संध्या काल का माना जाता है, इसीलिए अगर आप रात्रि के समय इस उपाय को करें तो बहुत ही श्रेष्ठ है। आप पाँच बजे से लेकर रात के दस बजे तक कर सकते हैं। अगर पति पत्नी करते हैं तो वो और भी अच्छा है, क्योंकि देखिए संतान की अगर आप चाह रखते हैं, पुत्र की कामना रखते हैं तो दोनों के भाग्य से ही प्राप्त होती है। इसीलिए आप मिलकर अगर भगवान भोले शंकर को प्रसन्न कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपकी मनोकामना शीघ्र ही पूरी होगी। दोस्तों, अगर आप देखिए व्रत करते हैं तो बहुत अच्छा है, अगर व्रत नहीं भी करते तब भी आप इस दिव्य उपाय को बिल्कुल सात्विक रूप से करें। दोस्तों देखिए, सुबह के समय आप जैसे भगवान शंकर का पूजन करने जाते हैं, शिवलिंग पर जल चढ़ाते हैं, लेकिन संध्या के समय आपको पूरी विधि विधान से यानी भगवान शंकर की प्रिय वस्तु से आपको भगवान शंकर का पूजन करना है। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं जो आपको सामग्री है जो विशेष रूप से भगवान शंकर को अर्पित करनी है वो जानकारी दे रही हूँ। दोस्तों देखिए, पंचामृत से भी आप भगवान शंकर का अभिषेक कर सकते हैं, रुद्र अभिषेक कर सकते हैं। पंचामृत की मैंने विधि पहले ही बता दी थी कि आपको क्या-क्या डालना चाहिए। अगर आप देखिए पुत्र की कामना रखते हैं तो आपको एक वस्तु विशेष रूप से रखनी है, वो है गाय का घी। दोस्तों, चाहे आप पंचामृत से स्नान कराएं, चाहे आप शुद्ध जल से स्नान कराएं शिवलिंग को, लेकिन लास्ट में जब आप जल अर्पित कर लेते हैं, पंचामृत अर्पित कर लेते हैं, उसके बाद लास्ट में आपको घी से भगवान शंकर का यानी शिवलिंग का अभिषेक करना है। थोड़ा सा घी लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, और इतना घी लेकर जाएं क्योंकि उसी से आपको दीपक भी जलाना है।
दोस्तों दीपक देखिए, चाहे तो आप आटे के पांच दीपक बना सकते हैं, मतलब आटे के बना सकते हैं, मिट्टी के ले सकते हैं, या फिर आप चौमुखा आटे का दीपक बनाकर उसके ऊपर देखिए चार आपको बत्ती लगानी है, जो लंबी वाली बत्ती होती है, और उसके ऊपर आप एक खड़ी बत्ती लगा सकते हैं जिससे वो पंचमुखी दीपक बन जाएगा। या फिर आप आटे के या मिट्टी के पांच दीपक तो अवश्य जलाने हैं। तो आपको गाय के घी से ही जलाने हैं, इसी बात का विशेष ध्यान रखना है। तो इसीलिए आप पहले ही गाय का घी खरीद लाएं कहीं से भी, चाहे आप मतलब मदर डेयरी का या कोई सा भी गाय का घी ले सकते हैं, लेना आपको गाय का घी ही है। साथ ही आपको देखिए बेल पत्र भी अवश्य अर्पित करने हैं, वो आपकी इच्छा है, आप ग्यारह, इक्कीस, एक सौ आठ जो भी अर्पित करना चाहें, क्योंकि भगवान शंकर की सबसे प्रिय बेलपत्र मानी जाती है, भगवान शंकर का ही स्वरूप माना जाता है, उनकी तीन आँखों का प्रतीक माना जाता है। तो इसीलिए आपको बेलपत्र अवश्य अर्पित करने हैं और जो चिकनी साइड होती है उसी साइड से आपको मतलब अर्पित करना है शिवलिंग पर। साथ ही दोस्तों देखिए, अगर शिवरात्रि के दिन आपको नंदी बैल मिल जाए तो बहुत ही श्रेष्ठ है। आपको उसको देखिए अपनी प्रसन्न मुद्रा से, मतलब खुशी से, बिल्कुल अपनी जो मनोकामना है उसको ध्यान में रखकर अगर उस दिन हरा चारा खिलाते हैं तो बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है कि आपकी जो मनोकामना है वो शीघ्र पूरी होगी। अगर दोस्तों आपको ना मिले तो आप शिवरात्रि के दिन देखिए शिवलिंग का जलाभिषेक करेंगे, शिव परिवार का करेंगे, तो आप नंदी को भी कुछ मीठा अवश्य चढ़ाएं। तो आप अगर हो सके तो नंदी बैल को ही हरा चारा खिलाएं, अगर आपके घर के आसपास कहीं मिल जाए तो, नहीं तो आप जो मंदिर के जो नंदी होते हैं उनको भी कुछ मीठा अवश्य रखें। दोस्तों इन सभी सामग्री को लेकर आप शिव मंदिर में जाएं, पति पत्नी मिलकर करें तो बहुत ही श्रेष्ठ है। सबसे पहले तो दोस्तों आपको देखिए पंचामृत बनाया है तो पंचामृत से अभिषेक करें और उसके बाद देखिए शुद्ध जल से दोस्तों आपने पंचामृत जो से अभिषेक करा है उसके बाद आखिर में आप गंगा जल से भी शिवलिंग का अभिषेक अवश्य करें। थोड़ा सा गंगा जल ले लें, उसको शुद्ध जल में मिला लें तो उससे भी आप अभिषेक करें। और उसके बाद देखिए चंदन अक्षत अवश्य आपको चढ़ाने हैं। दोस्तों एक बात का विशेष ध्यान रखें कि शिवलिंग पर यानी शिव की पूजा में जब भी आप अक्षत चढ़ा रहे हैं तो वो टूटे फूटे नहीं होने चाहिए और जो बेल पत्र आप अर्पित कर रहे हैं वो भी कटे फटे नहीं होने चाहिए। इन दो बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है, बस इतना ही ध्यान रखना है दोस्तों। उसके बाद अक्षत, कलावा, सब चीज़ जो अभी आप सामग्री ले गए हैं वो अवश्य अर्पित करें। और आखिर में आपको घी की पतली सी बिल्कुल धार अर्पित करनी है शिवलिंग पर और भगवान शंकर के आगे, शिव परिवार के आगे जो आप दीपक लेके गए हैं, पंच पांच दीपक अगर आप अलग-अलग ले गए हैं तो अलग-अलग जलाएं, अगर आप एक ही दीपक में बनाकर ले गए हैं तो एक ही दीपक जला दें। दोस्तों इस तरह से आपको दीपक आखिर में जलाना है। आप धूप दीप जलाकर भगवान शंकर की आरती कर लें, चाहे आप कपूर जलाकर आरती करें और अपनी मनोकामना भी भगवान शंकर से अवश्य बोलें। जो भी आपकी देखिए कामना है, चाहे वो संतान की है, पुत्र की है, क्योंकि देखिए दोस्तों भगवान शिव जी पर मतलब शिवरात्रि के दिन अगर आप गाय का दूध, गाय का घी, गाय का घी चढ़ाने से वंश वृद्धि होती है। गाय के दूध से अभिषेक करते हैं तो संतान की जो रुकावट आती है वो दूर होती हैं। तो इसलिए आप दोनों से कर सकते हैं, पंचामृत से कर सकते हैं, लेकिन गाय का घी अवश्य अर्पित करें, इससे वंश वृद्धि अवश्य होती है। जिन बहनों के देखिए संतान तो हो रही है लेकिन पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही, तो इसीलिए आप गाय का घी अवश्य अर्पित करें। और नंदी के बाएं कान में देखिए अपनी मनोकामना बोलना बिल्कुल भी ना भूलें। उस दिन तो विशेष रूप से आप नंदी के बाएं कान में अपनी मनोकामना बोलें। मनोकामना बोलने के बाद उनको मीठा अवश्य चढ़ाएं। अगर आपको देखिए नंदी बैल मिल जाता है तो उसको हरा चारा अवश्य खिलाएं, इससे आपके जीवन में खुशहाली अवश्य ही आएगी। शीघ्र ही आपको संतान की प्राप्ति, मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। शिवरात्रि के दिन देखिए आप किसी भी मीठी वस्तु का भोग लगा सकते हैं, नहीं तो आप मिश्री का ही भोग लगा दें। दोस्तों शिवरात्रि के दिन अगर आप इस विधि से अगर पूजा कर लेते हैं तो यकीन मानिए अगर आपने व्रत नहीं भी रखा है तब भी आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों शिवरात्रि के दिन विशेष रूप से गाय के दूध का, गाय के घी का प्रयोग अवश्य करें और जो मैंने दीपक बोला है वो अवश्य जलाएं, वो भी गाय के ही घी से जलाने हैं। चाहे तो आप 5 दीपक ले जाएं, चाहे तो आप एक दीपक ले जाएं और उस पर एक खड़ी दीपक लगाकर आप मतलब पंचमुखी दीपक बन जाएगा। तो इस तरह से आप दीपक अवश्य ही जलाएं। दोस्तों पूजा करने के बाद आप ओम नमः शिवाय का एक माला का जाप अवश्य ही करें या फिर ओम पार्वती प्रिय नंदनाय नमः, ओम पार्वती प्रिय नंदनाय नमः का इस मंत्र का भी उच्चारण कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह से अगर आप भगवान शंकर की पूजा कर लेते हैं, भगवान शंकर की प्रिय वस्तु से उनका पूजन करते हैं तो यकीन मानिए भगवान शंकर की कृपा से, माता पार्वती के आशीर्वाद से आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। इस दिन देखिए गंगा जल का विशेष महत्व माना जाता है, तो आप गंगा जल से अभिषेक भी अवश्य करें। और दोस्तों इस उपाय को आप मंदिर में ही जाकर करें तो सबसे अधिक आपको श्रेष्ठ लाभ मिलेगा। दोस्तों अगर आप किसी वजह से नहीं जा पा रहे हैं, आप घर में करना चाहते हैं, अगर देखिए किसी बहुत ज़्यादा कोई कारण है तभी आप इसको घर में करें, नहीं तो आप शिव मंदिर में ही जाकर इस उपाय को करें तो यकीन मानिए भगवान शंकर की कृपा से आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। आप सभी को जय श्री कृष्ण।